को है तो डोस्तों स्धुर्स वभतेख्डि की तुम मैं आप लों स्वाइंगे लेकर आए हूं केलेगे की तरभ चलिए तो चलते हैं अपने वीडियो की तरब है कॉ है कि आयू दोस्तों केले इसके लिए अगी कहा चलिए तदया है नियुका प्याज चोटा प्याज सा कड़ी पत्ता ले लिया थोड़ा सा एक हरी मेर्च केले हमने चील लिया है उतार लिया इनका इनको पोटेटो मैशर से इसको मैश कर लेंगी अच्छे से कूप तबा दबाके तौर अपंडे हो गरम अगर हम मैश अच्छे से हो जाते मीभरव इसतर से माश कर दिखने हैं ये अच्छे से पिटेटो मैश कर लिए इसे सारे इसे लिए गरम देख में बनाने के लिए किसा अधर किसी मार्ण ओ。 अधर डालेंगे सारे आद श्मच नमच लाल मिर्श जाल अधार दोड़ी Wal derma डालेंगे जमिया पॉड़र आदा सम्माच दालेंगे कल्दी पॉड़र इसी में आदा निभूने चोड़ देंगे थोड़ से डालेंगे धनिया एक चमज डालेंगे बेसन एक से टेड़ चमज डालेंगे बेसन इससे ज्यादा नहीं डालना नहीं तो यह कोपते हमारे टाइट हो सकते हैं उनको मिला लेंगे इस चमज डालेंगे देशी घी इसी में देखिए दोस्तों डो के फैम में हो गया है टाइट नहीं करना सॉप्ती रखना इसको इसके बॉल मना लेंगे चुट चुटी दो हमारा तयार है इसको रब देंगे साइड में डबके अब कर लेंगे ग्रेवी की तयारी इसके तीन प्यास, तीन टमाटर, एक हरी मिर्च, आठ से तस लैसन की पुतिया है यह मखाना ले लिया है काटूरी इससे हम ग्रेवी बनाएंगे गानिश के लिए धन्या है इधर मखाने को डाय रोस्ट कर लेंगे एक चमस डालेंगे तेल, तेल खलका गर्म हो गया है इसमें डालेंगे जीरा, ग्रेवी की हम प्यारी कर रहे हैं दोसको जीरा भूनने के बाद लैसम डाल देंगे इसमें, एक हरी मिष्ली लिए वो हमने तोड़के बंडाल दिये चमस जाए दोनें रॉंदा उससे नबदाई उसिति दे बंड़ना नाद वीक दखुआ हुए याः लिया हमोगा में शीन ऋस्यिकर लिए उसे बंड़े क्यां करेंगे फिना उन्ही दिखाए अगा और लिएं आपके टालेंगे नबग, दो समर्सक चाल देगी पानी धक्रफो धग देंगे, एदग के दो हो के सॉफ्ट होने देंगे यह कि इदेए टमाठ पे हमारे हो गया है नीके फिलका उतार लेंगे फिलका प्रापी बिलग आपी नेजा लिएगगा सारे चिलके से उतार लेंगे सारे टमाटर के चिलके उतार लेंगे सॉफ्ट हो गया है यह दिखिए राने इदर मखाना जो ड्राय रोस्ट किया था यह बीस में डाल देना सॉफ्ट हो जाएगा अश्कों ढटके पकालेंगे फोड़ी फिर और इसमें और ड्राय मसाले और डालेंगे थोड़ी फिर इदर सारे सुखे मसाले डाल देंगे थोड़ा से धन्या ढालेंगे गैस की फिर मैंने आफ कर दी है तोड़ा डालेंगे हलका सा अल्दी पॉड़ा फोड़ा से डालेंगे जरम मसाला जरासी डालेंगे लाल मैच इदर हमारी ग्रीबी ठंडी हो रही अभी गरम है तो जार में अभी तो पीस ही नहीं तब तक हम कर लेते कोपते की तयारी इसको लग डग देते हैं हंडा होने के लिए इदर उने ले लिया कराई में तेल अब हम कोपते के लेंगे फ्राई कर लेंगे यह हमने जो दो तयार की ज़ा था कोपतों के लिए इसके बाल्स बना लेंगे सारी बाल्स फ्मी के बना लेंगे कोल्गम यह देखे के बाल बनुत के तयार है थोडा तो रह गया niece आप तो दिखा रहे हैं च्रीक मों युक्त यह नहीं करनें नहीं है सारे कोप्ते इसी तर से प्राई कर लेंगे गोल्ड हो जाओं हो लेता एक बैट हमारा सिख चुका है देखिए कितने केस्पी है देखिए आप लोगो देखने से लग रहेंगे दोस्तों गोल्डन ब्राउन हो चुके है अच्छे से सीख चुके है इसी तर से सारे सीख लेंगे पोप्ते तक तक हम अपनी ब्रेवी त्यार कर लेते हैं यह अपने ले लिया है एक प्रुकड़ा पनीर का यह भी सिमी कट करके डाल देंगे मिक्सी के जार में और यह जो हमने क्यार किया था यह त्यार हो गया है यह भी जार में कर देंगे इसका पेस्ट बनालेंगे महीन महीन क्यूख छिल केको मैं टमाट़ के निकाल लिये थी चंक्स रहने चाहिए अगर कोई भी दाना या चंक्स रह जाता है इसका तो हम चलनी से स्ट्रेन कर लेंगे पैसे तो नहीं रहेगा तो इसको महीन महीन दीस देंगे यह देखे गिरल ग्रेविय वाली तयार हो चुकी है पाइन अच्छे से हो चुकी है महीन महीन हो गए है कडाई में ले लिया हमने एक चमस देल ग्रेवी यह रहा यह जोने बीसी है यह बीसी में अच्छे से ग्रेवी हमारी पंचुकी है इसमें क्या करेंगे यह हमने जार में पानी ले लिया है इसी का मसा लेगा जा देंगे इसमें इदर डाल देंगे चमच कस्तूरी मेती हाथ से मसा लिया है थोड़ा से डाल देंगे चीनी के दाने लग देंगे इसको यह ले ले जिसमें मैंने कस्तूरी मेती ली थी ना उसी मैंने दूद की मलाई फेट ली है इसलिए ऐसे लग रही है दोस्तों यह हम डाल देंगे इसी ग्रेवी में इसको दखके बॉयल आने देंगे यह देखे दोस्तों हमारी कोपते की ग्रेवी बन के तयार है कोपते अभी मैंने नहीं डाले है क्यूंकि कोपते सारी ग्रेवी सोप कर लेंगे मैं आप लोग को स्रॉप करके दिखाते हूं इस तरह से पनीर थोड़ा सा गानिश किया है और धनीया पती से मैंने थोड़ा सा गानिश किया है यह मिर्च करके रग दिया ऐसे सर्फ परिया आप लोगो अब ये बताईए दोस्तों आप लोगो मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट करके बताईए कि दोस्तों एक दम सौफ कोपते हमारे बने हैं बनके तैयार हुए दोस्तों ये देखिए उनकों सौफ मुँँ में गूल जाने वाले दोस्तों लाइक, शियर, सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक्यू दोस्तों बाइबा दोस्तों